Hello everyone, today we will do chapter number 20th, area of trapezium and a polygon. अभी जैसे कि टॉपिक है trapezium, area of trapezium and polygon. तो trapezium जो है क्वाड्रिलेटरल है, इसकी शेप इस वे से होती है। ये जो दोनों साइड्स हैं इसकी, ये दोनों पैरेलल साइड हैं और टू नॉन पैरेलल साइड हैं। पैरेलल साइड्स मीन जो सेम डायरेक्शन में जाती हैं, कभी भी इंटरसेक्ट नहीं होती, और ये जो दोनों हैं नॉन पैरेलल साइड्स हैं, जो पैरेलल नहीं है मीन्स नॉन पैरेलल। और इन दोनों पैरेलल लाइंस में जो डिस्टेंस होता है, जो उनकी हाइट होती है, वो हमेशा सिमिलर होती है। एंड अगर आपने, आपको बोला जाता है कि आपने एरिया फाइंड करना है trapezium का, तो उसका फॉर्मूला होता है half into B one plus B two multiply height. और एक और फॉर्मूला है area of right triangle. Right triangle का फॉर्मूला होता है half into base into height. एक तो राइट ट्रायंगल में आप पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करते हो, उसके अकॉर्डिंगली आप साइड फाइंड करते हो, साइड की लेंथ। लेकिन ये फॉर्मूला है area of right triangle half into base into height. ये दोनों फॉर्मूले जो हैं इस Exercise में हमने यूज़ करने हैं। और सबसे पहले हम Exercise करेंगे Exercise 20.2। Exercise 20.2, sum number first, see the statement. Find the area in square meter of a trapezium whose bases and altitudes are as under. ये हमें बेसिस दिए हुए हैं दोनों, और ये है altitude. Altitude means height, okay. तो ये बेसिस दिए हैं, एक को हमने बी वन डिनोट, बी वन से डिनोट करना है, एक को बी टू से। और इसमें जैसे अभी बोला है कि जो आपने area of trapezium फाइंड करना है, लेकिन वो किस में होना चाहिए, स्क्वायर मीटर में। लेकिन यहाँ पे जो डिमेंशन है वो डेसीमीटर में है, तो इसीलिए आप जो डेसीमीटर है उसको आपने किंग हैरी डाइड वाला आपको करवाया हुआ रिजल्ट, उसी के अकॉर्डिंगली आपने क्या करना है, इसको कन्वर्ट कर देना है मीटर में, और उसके बाद आपने एरिया फाइंड करना है, ठीक है। ये तीनों डिमेंशन जो हैं, जो सॉरी तीनों के जो यूनिट्स हैं डेसीमीटर ही हैं, तो इसको मैं डायरेक्ट भी चेंज कर सकती हूँ। लेट्स सी, अभी जैसे इसमें सम नंबर फर्स्ट के फर्स्ट पार्ट में बेसिस दिए हैं, मैंने एक को बी वन से डिनोट किया ट्वेल्व है, बी टू मान लिया ट्वेंटी है, and height, altitude mean height, height दी है टेन डेसीमीटर। मैंने इधर इसको सीधा नहीं मीटर में कन्वर्ट किया, ठीक है। आपको रिजल्ट बताया हुआ है, King Harry died, mother did not cry much. ये मिलीमीटर है, ये मीटर है, और ये जो डी है ये डेकामीटर है, और ये डेसीमीटर है।
और इसमें जो डेसीमीटर है ये है, डेसीमीटर को आपने कन्वर्ट करना है मीटर में। अगर तो आप जितने स्टेप आप देखते हो, अगर आगे को शिफ्ट करना है, मतलब अगर कि, आ, किलोमीटर में है उसको मीटर में कन्वर्ट करना है, तो यहाँ पे देख लेना कितने जंप हो रहे हैं, जितने जंप हो रहे हैं उतनी ज़ीरो लगा के आपने मल्टीप्लाई कर देना है, मीन्स थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना है। अगर वन स्टेप जंप करते हो फिर टेन, अगर टू है तो फिर हंड्रेड, ठीक है। कई बच्चों को तो ये आता होगा, जिनको नहीं आता है वो सुन लो। और अगर आप उल्टा जंप करते हो, मतलब आपने डेसीमीटर जो है उसको आपने मीटर में कन्वर्ट करना है, तो फिर आपने क्या करना है, टेन से डिवाइड करना है। अगर डबल स्टेप है तो फिर आपने हंड्रेड से डिवाइड करना है, अगर आप पीछे से आगे को आ रहे हो। तो यहाँ पे मैंने सीधा कन्वर्ट नहीं किया है। Area of trapezium is equal to half into B one plus B two multiply height, इनमें जो वैल्यू है वो रिप्लेस कर दी जो गिवन है। और पहले आपने क्या करना है, इन ब्रैकेट्स को पहले बोर्ड मास के अकॉर्डिंगली हमेशा पहले ब्रैकेट सॉल्व करते हैं। इन दोनों को मैंने प्लस किया, प्लस करके आया थर्टी टू। आफ्टर दैट हमने कटिंग करनी है, तो ये आंसर कितना आ गया, वन हंड्रेड सिक्सटी डेसीमीटर स्क्वायर। लेकिन जो उन्होंने एरिया बोला था वो हमने मीटर स्क्वायर में फाइंड करना है। अब देखो यहाँ पे है डेसीमीटर, डेसीमीटर ये है, तो इसको हमने मीटर में कन्वर्ट करना है, तो मीन्स हमने इसको टेन से डिवाइड करना है, वन अपॉन टेन। कि अगर हम देखें कि वन डेसीमीटर में कितने मीटर होते हैं, वन अपॉन टेन मीटर। और अगर डेसीमीटर स्क्वायर है तो इधर भी हम स्क्वायर कर देंगे, वन का स्क्वायर वन और टेन का स्क्वायर कितना हो जाएगा, हंड्रेड मीटर स्क्वायर। इसीलिए मैंने यहाँ पे सीधा डायरेक्ट इसको कन्वर्ट किया है डेसीमीटर स्क्वायर को मीटर स्क्वायर में। हर बार नहीं ऐसा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे डिवाइड करके आ गया हमारे पास जीरो जीरो कट होगी वन पॉइंट सिक्स मीटर स्क्वायर। अभी नेक्स्ट पार्ट है सेकंड। अभी इस पार्ट में जैसे बी वन दिया है twenty eight centimetre, B two three decimetre है और हाइट जो है सेंटीमीटर। ये सभी को हमने मीटर में बनाना है। पहले जो फर्स्ट पार्ट किया था उसमें तीनों के यूनिट डेसीमीटर में थे, लेकिन इसमें सेंटीमीटर डेसीमीटर सेंटीमीटर सभी एक में नहीं है। इसीलिए मैंने क्या करना है, आपको भी पहले क्या करना पड़ेगा, पहले इसको इनके जो यूनिट है उसको मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा। ये नहीं कि आप डायरेक्ट इसको ऐसे ही पहले एरिया फाइंड कर लो और जैसे मैंने फर्स्ट पार्ट में कर दिया कि हंड्रेड से डिवाइड करना या टेन से करना या थाउजेंड से, ऐसा कुछ नहीं करना, क्योंकि इनके यूनिट्स जो हैं अलग अलग हैं और इन सभी को हमने मीटर में कन्वर्ट करना है। तो पहले इसीलिए हमें सबसे पहले इसको इसके यूनिट कन्वर्ट करने पड़ेंगे, चेंज करने पड़ेंगे सेंटीमीटर को मीटर में, डेसीमीटर को मीटर में। और किंग हैरी डाइड के अकॉर्डिंगली क्या आएगा, King Harry died mother did not cry much. तो यहाँ पे है हमारे पास सेंटीमीटर। अब सेंटीमीटर ये है, इसको हमने मीटर में करना है, ये मिलीमीटर होता है, और सेंटीमीटर को हमने मीटर में कन्वर्ट करना है। कितने जंप हो रहे हैं यहाँ पे, टू, और आगे पीछे से आगे को आ रहे हैं, मीन हमने हंड्रेड से डिवाइड कर दिया, मीटर आ जाएगा zero point two eight metre.
बी टू कितना है, थ्री डेसीमीटर, डेसीमीटर ये है, इसको वन स्टेप, तो मीन हमने टेन से डिवाइड करना है। नेक्स्ट फिर ट्वेंटी फाइव है, इसको सेंटीमीटर सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना है, हंड्रेड से डिवाइड करेंगे एंड ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। अब फाइंड करना है area of trapezium, फिर फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, half into B, half into B one plus B two multiply height, और इनकी जो वैल्यूज़ हैं सारी ये यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। फिर बोर्ड मास के अकॉर्डिंगली पहले हम प्लस करेंगे, उसके बाद ही हमने कटिंग करनी है, ठीक है। पहले ये ना सोचना कि टू वन ज़ा और यहाँ पे फोर्टीन पे कट कर दो, ऐसे कैलकुलेशन सारी रॉन्ग हो जाएगी। तो इनको मल्टीप्लाई करके आएगा zero point zero seven two five metre square. Next है सम नंबर फोर्थ। सम नंबर जो फोर्थ है, इसमें उन्होंने जो बेसिस हैं trapezium के वो दिए हुए हैं दोनों। B means sum of bases दिया है, सम ऑफ बेसिस मीन कि B one plus B two, इन दोनों की इकट्ठी वैल्यू दे दी है, अलग अलग नहीं बताया कि बी वन कितना है जब बी टू कितना है, दोनों का सम दिया है sixty centimetre and area of trapezium is equal to, ये हमें गिवन है सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर। अगर एरिया गिवन है और इसमें उन्होंने हमें हाइट बोला है फाइंड करने के लिए, इसीलिए इसका एक साइड पे हमने इसका फॉर्मूला अप्लाई करना है, एक साइड पे इसकी जो गिवन वैल्यू है half into B one B two की वैल्यू है सिक्सटी, हाइट एच नहीं गिवन है as it is is equal to six hundred and height is equal to six hundred multiply. अब ये जो मल्टीपल की फॉर्म में है सारे, तो जब ये लेफ्ट से राइट में आएंगे इनके सभी के साइन चेंज हो जाएंगे और इनका रेसिप्रोकल कर देंगे और फिर कटिंग सिक्सटी वन ज़ा सिक्सटी वन ज़ा और साथ में ज़ीरो और टेन टू ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी सेंटीमीटर हमारे पास क्या आ जाएगी इसकी हाइट। ओके, आज के लिए इतना ही है, थैंक यू।